साल 2023 में PNB ATM gas withdrawal process में दो अपडेट्स हुए है पहला अपडेट तो है कि PNB के ATM machine के software को अपडेट कर दिया गया है जिसकी वज़ाई से आपको look and feel थोड़ा सा अलग मिलेगा और दूसरा अपडेट है कि अभी जो ATM card मिल रहा है PNB की तरफ से वो इस तरह का ATM card मिल रहा है contactless ATM card इसमें आपको front side में एक Wi-Fi का symbol बना हुआ मिलेगा और आपके पास अभी जो ATM card है उसको देखिए उसका design साय थोड़ा सा अलग हो सकता है तो उसका design किस प्रकार का है और क्या उसके front side में Wi-Fi का symbol है या नहीं है वो हमारे साथ comment में जरूर शेयर करें ये जो contactless option Wi-Fi symbol है इसकी वज़े से जब आप ATM से पैसे निकालने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर एक screen आपको ज्यादा visit करना पड़ेगा जिसकी वज़े से अभी बहुत सारा confusion हो रहा है तो चलिए सिदे ATM में चलते हैं और इसका एक live demo देख लेते हैं सबसे पहले तो ATM card को machine में properly insert करना है तो जो chip बला हिस्सा है वो machine के तरफ रहेगा तो चलिए card को में insert कर लेता हूँ ये main screen है हमारे सामने है इसमें banking का option को मैं select कर लेता हूँ अब language selection का option है इसमें हम English को select कर लेते हैं देखिए यहाँ पर right hand side में सबसे नीचे cash withdrawal का option है इसको मैं select कर लेता हूँ do you want a receipt for this transaction तो receipt मुझे चाहिए तो इसको मैं yes कर लेता हूँ यहाँ पर amount enter करना है तो अभी 8000 rupees में withdrawal करने वाला हूँ तो इसको मैंने enter कर दिया अब इसको proceed कर लेते हैं यहाँ पर pin enter करना है तो pin मैं enter कर देता हूँ अब देखिए यह जो screen है यह आपको wifi symbol यान के contactless card की वज़े से यह screen आपको मिल रहा है यह option आपको देखने को मिल रहा है इसमें एक जगा पर आपको अपना card number मिलेगा और दूसरे एक number में card number दिखा रहा है आपको देखिए यहाँ पर two number option में मेरा account number शो हो रहा है तो keypad पर ATM के keypad पर मुझे cable to press करना है account number मुझे पूरा प्रेस करना नहीं पड़ेगा cable to press करना है और proceed करना है do you want to select denomination तो ATM में जो note है क्या मैं वो note को select करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं yes को select कर लेता हूँ जिससे मैं चुन सकूँ की कौन सा note मुझे चाहिए तो अभी 500 और 100 ये दोनो note ATM में मुझे चाहिए तो मुझे अभी 500 का note चाहिए तो मैं 500 को select कर लेता हूँ अब इसको confirm कर लेना है देखिए मसीन से पैसा निकल चुका है यहाँ पर हमारा काम हो चुका है इस तरह से आप बहुत ही आसानी से ATM से पैसा निकाल सकते हैं PNB ATM से अगर आपको इस टोपिक से जुड़ा कोई भी सवाल है तो नीचे कोमेंट्स में जरूर लिखें और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजे मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद नमस्कार